सुप्रभात। कक्षा दूसरी, विषय हिंदी, उप विषय पाठ नौ, CHAAND KA KURTA। पुस्तक का नाम नई गुलमोहर हिंदी पाठ्य पुस्तक। व्याख्यान दो। कल हमने व्याख्यान एक में इस कविता को पढ़ा था तथा उसके अर्थ को जाना था और उसमें आए कठिन शब्दों को भी आपने जाने। आज हम व्याख्यान दो में शब्दार्थ, प्रश्नोत्तर तथा कुछ अभ्यास कार्य करेंगे। तो चलते हैं। सबसे पहले हम पाठ नौ CHAAND KA KURTA के शब्दार्थ को जानते हैं। शब्दार्थ। शब्दार्थ क्या होते हैं? जो शब्दों के अर्थ बताए उसे कहा जाता है शब्दार्थ। देखते हैं नंबर एक पे क्या दिया है। सबसे पहले नंबर पे दिया है हट, जिसका अर्थ है जिद। क्या दिया नंबर एक पे? हट, जिसका अर्थ है जिद। नंबर दो देखते हैं। नंबर दो पे दिया है झिंगोला, जिसका अर्थ होता है छोटा कुर्ता या झबला। दूसरे नंबर पे शब्द दिया है झिंगोला, जिसका अर्थ होता है छोटा कुर्ता या झबला। अब तीसरे नंबर पे देखते हैं। तीसरे नंबर पे दिया है ठिठुर ठिठुर कर। तीसरे नंबर पे दिया है ठिठुर ठिठुर कर, जिसका अर्थ है ठंड से कांप कांप कर। तीसरे नंबर पे दिया है ठिठुर ठिठुर कर, जिसका अर्थ है ठंड से कांप कांप कर। अब चौथा नंबर देखते हैं। चौथे नंबर पे दिया है सफर, जिसका अर्थ है यात्रा। चौथे पे है सफर, जिसका अर्थ है यात्रा। पांचवे पे दिया भाड़ा, जिसका अर्थ है किराया। पांचवें नंबर पे दिया है भाड़ा, जिसका अर्थ है किराया। छठे नंबर पे है जाड़ा, जिसका अर्थ है सर्दी। छठे नंबर पे है जाड़ा, जिसका अर्थ है सर्दी। सातवें नंबर पे कुशल, जिसका अर्थ है भला। सातवें नंबर पे कुशल, जिसका अर्थ है भला।
आठवें नंबर पे है सलोना, जिसका अर्थ है सुंदर। आठवें नंबर पे सलोना, जिसका अर्थ है सुंदर। नौवें नंबर पे है बदन, जिसका अर्थ है शरीर। नौवें नंबर पे है बदन, जिसका अर्थ है शरीर। अब आपने शब्दों के अर्थ को जान लिया। अब हम प्रश्नों के उत्तर को जानते हैं। इस पाठ में सबसे पहला प्रश्न है, चाँद ने अपनी माँ से क्या जिद की? इसका उत्तर है, चाँद ने अपनी माँ से ऊन का एक मोटा झिंगोला सिलवाने की जिद की। दोबारा देखते हैं। प्रश्न नंबर एक दिया है आपको, चाँद ने अपनी माँ से क्या जिद की? इसका उत्तर है, चाँद ने अपनी माँ से ऊन का एक मोटा झिंगोला सिलवाने की जिद की। अब प्रश्न नंबर दो देखते हैं। प्रश्न नंबर दो है, चाँद किस तरह यात्रा पूरी करता है? उत्तर है, सर्दियों में चाँद ठिठुर कर यात्रा पूरी करता है। क्या बोला दोबारा देखते हैं। प्रश्न दो दिया था, चाँद किस तरह यात्रा पूरी करता है? जिसका उत्तर है, सर्दियों में चाँद ठिठुर कर यात्रा पूरी करता है। अब अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर तीन, चाँद ने भाड़े का कुर्ता क्यों मांगा? उत्तर है, ठंड की वजह से चाँद ने भाड़े का कुर्ता मांगा। दोबारा पढ़ते हैं। प्रश्न नंबर तीन है, चाँद ने भाड़े का कुर्ता क्यों मांगा? उत्तर है, ठंड की वजह से चाँद ने भाड़े का कुर्ता मांगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर चार, माता ने क्या आशीर्वाद दिया? उत्तर है, माता ने चाँद को आशीर्वाद दिया कि तू कुशल रहे और तुझे जादू टोने ना लगे।
दोबारा पढ़ते हैं। प्रश्न नंबर चार है, माता ने क्या आशीर्वाद दिया? जिसका उत्तर है, माता ने चाँद को आशीर्वाद दिया कि तू कुशल रहे और तुझे जादू टोने ना लगे। अगला प्रश्न देख, प्रश्न नंबर पाँच देखते हैं। प्रश्न नंबर पाँच में दिया, कुर्ता सिलवाने में माँ को क्या परेशानी थी? उत्तर है, चाँद का आकार प्रतिदिन घटता बढ़ता रहता था। माँ यह समझ नहीं पाती थी कि किस नाप का कुर्ता चाँद के लिए सिलवाया जाए। यही माँ की परेशानी थी। दोबारा देखते हैं। प्रश्न नंबर पाँच में दिया, कुर्ता सिलवाने में माँ को क्या परेशानी थी? इसका उत्तर है, चाँद का आकार प्रतिदिन घटता बढ़ता रहता था। माँ यह समझ नहीं पाती थी कि किस नाप का कुर्ता चाँद के लिए सिलवाया जाए। यही माँ की परेशानी थी। अब आपने प्रश्नों के उत्तर को जान लिया। अब हम कुछ अभ्यास कार्य करते हैं। नीचे दिए गए शब्दों में से जो समूह के अंतर्गत नहीं है, उन्हें अलग लिखिए। क्या दिया देखते हैं। नीचे दिए गए शब्दों में से जो समूह के अंतर्गत नहीं है, उन्हें अलग लिखिए। क, सर्दी, गर्मी, वर्षा, संत, पतझड़। अब इसमें से आप सोचिए, इनमें से कौन सा समूह के अंतर्गत नहीं है। हाँ जी, अगला सुन लीजिए। टोपी, स्वेटर, कनटोपा, बैग, दस्ताने, इसमें से भी सोच के रखना। ग में दिया है गिलास, पेंसिल, प्लेट, चम्मच, कटोरी। घ में दिया है पुस्तक, कॉपी, पेंसिल, पेन, हॉकी। अब आप देखिए, क पे दिया है सर्दी, गर्मी, वर्षा, संत, पतझड़। इनमें से कौन सा अलग है आप देखेंगे तो इसमें से अलग है संत।
ठीक है, ये तीनों जो है चारों आपके ऋतुओं से संबंधित है, लेकिन संत आपका ऋतुओं से संबंधित नहीं है। तो ये समूह आपका अलग है तो ये संत अलग है, जिसे मैंने अलग से लिख दिया। अक्खा पे दिया टोपी, स्वेटर, कंटोपा, बैग, दस्ताने। इसमें से आप सोचिए कौन सा होगा? बैग। बिल्कुल सही, क्योंकि टोपी हम पहनते हैं, स्वेटर भी पहनते हैं, कंटोपा भी पहनते हैं, बैग को नहीं पहनते और दस्ताने पहनते तो ये समूह से अलग है, इसलिए इसलिए हमने बैग को अलग लिखा। ग पे दिया है गिलास, पेंसिल, प्लेट, चम्मच, कटोरी। देखिए ये सब खाने में से इस्तेमाल होता है और एक चीज़ अलग है, वो है पेंसिल, है ना? क्योंकि गिलास से हम पानी पीते हैं, पेंसिल से तो हम लिखते हैं, लेकिन ये खाने के लिए यूज़ नहीं होती। प्लेट भी खाने के लिए इस्तेमाल होता है, चम्मच भी और कटोरी भी। तो पेंसिल नहीं होता, इसलिए हमने इसे अलग लिखा। घ पे दिया पुस्तक, कॉपी, पेंसिल, पेन, हॉकी। इसमें क्या अलग है? हाँ जी, तो ये अलग है हॉकी, क्योंकि पुस्तक पढ़ने के लिए इस्तेमाल होता है, कॉपी भी, पेंसिल भी और पेन भी, लेकिन हॉकी पढ़ने के लिए इस्तेमाल नहीं होता। तो अब हम अगला देखते हैं प्रश्न, लास्ट वाला अब आप सोच के रखना। घोड़ा, शेर, हाथी, चिड़िया, खरगोश, इनमें से कौन सा होगा आप सोचिए। जी, इनमें इसका आंसर है चिड़िया, बिल्कुल सही, क्योंकि ये सारे जानवर है, घोड़ा, शेर, हाथी और खरगोश, लेकिन चिड़िया क्या है? पक्षी है। अब अगला प्रश्न को जानते हैं। अगला प्रश्न है उल्टे अर्थ वाले शब्द लिखिए। क पे दिया है आसमान, ख पे दिया है कुशल, ग पे दिया है सर्दी, घ पे दिया है बड़ा। क्या दिया है एक बार देखते हैं। क पे दिया आसमान, ख पे दिया कुशल, ग पे दिया सर्दी और घ पे दिया बड़ा। तो अब आप सोचिए आसमान का उल्टा अर्थ क्या होगा? हाँ जी, जमीन। आसमान का उल्टा क्या हुआ? जमीन। इसी प्रकार कुशल का उल्टा अर्थ देखिए, अकुशल। कुशल का उल्टा अर्थ क्या है? अकुशल। इसी प्रकार सर्दी का उल्टा अर्थ देखिए, गर्मी। सर्दी का उल्टा अर्थ क्या है? गर्मी। इसी प्रकार देखिए बड़ा का उल्टा अर्थ क्या है? छोटा। तो एक बार दोबारा देख लेते हैं। आसमान, जमीन, कुशल, अकुशल, सर्दी, गर्मी, बड़ा, छोटा।
तो अब आपने अपने कार्य को समझ लिया तो आज आपका गृह कार्य क्या रहेगा? आपका गृह कार्य रहेगा, आपका गृह कार्य है, कक्षा में कराए गए शब्दों के अर्थ को अपनी कॉपी में लिखो। क्या दिया देखिए, कक्षा में कराए गए शब्दों के अर्थ को अपनी कॉपी में लिखो। इसमें आप सबसे पहले दिनांक लिखेंगे और उसके बाद दिन, दिन अर्थात वार, फिर लिखेंगे पाठ नौ, CHAAND KA KURTA, फिर आपने एक रेखा लगानी है इस प्रकार। उसके बाद आपको लिखना है शब्दार्थ, फिर आपने लिखना है शब्द, फिर बीच में लगाना है डैश और इस साइड लिखना है अर्थ। तो सबसे पहला शब्द है हट, जिसका अर्थ है जिद। पहला शब्द मैंने कराया था कक्षा में हट, जिसका अर्थ है जिद। दूसरा है झिंगोला, जिसका अर्थ लिखना छोटा कुर्ता या झबला। झिंगोला, जिसका अर्थ है छोटा कुर्ता या झबला। तीसरे पे है ठिठुर ठिठुर कर, जिसका अर्थ है ठंड से कांप कांप कर। तीसरा है ठिठुर ठिठुर कर, जिसका अर्थ है ठंड से कांप कांप कर। चौथे पे है सफर, जिसका अर्थ है यात्रा। चौथे पे है सफर, जिसका अर्थ है यात्रा। पांचवे पे है भाड़ा, जिसका अर्थ है किराया। पांचवे पे है भाड़ा, जिसका अर्थ है किराया। छठे पे है जाड़ा, जिसका अर्थ है सर्दी। छठे पे है जाड़ा, जिसका अर्थ है सर्दी। सातवें पे है कुशल, जिसका अर्थ है भला। सातवें पे है कुशल, जिसका अर्थ है भला। आठवें पे है सलोना, जिसका अर्थ है सुंदर। आठवें पे है सलोना, जिसका अर्थ है सुंदर। नौवें पे है बदन, जिसका अर्थ है शरीर। नौवें पे है बदन, जिसका अर्थ है शरीर। अब आपने अपना गृह कार्य को समझ लिया। अब हम कल के गृह कार्य के हल को जानते हैं। कल मैंने आपको दिए थे शब्द लिखने को, तो एक बार देखिए क्या आपने इसी प्रकार लिखे।
सबसे पहले आपने दिनांक लिखा होगा, उसके बाद वार लिखा होगा और फिर आपने पाठ नौ चाँद का कुर्ता भी लिखा होगा। तो आप एक बार अपना पुनः जांच ले, क्या आपने ऐसे ही शब्द लिखे? नंबर एक पे लिखा हट, नंबर दो पे दिया है चाँद, नंबर तीन पे दिया है सिलवा, चौथे पे दिया है ऊन, पांचवे पे दिया है झिंगोला, छठे पे दिया है ठिठुर, सातवें पे दिया है यात्रा, आठवें पे दिया है सफर, नौवें पे दिया मौसम, दसवें पे दिया है जाड़े, ग्यारहवें पे दिया है भाड़े, बारहवें पे दिया है कुर्ता, तेरहवें पे दिया है बच्चे, चौदहवें पे दिया है सलोनी, पंद्रहवें पे दिया है कुशल, सोलहवें पे दिया अंगुल, सत्रहवें पे दिया है फुट, अठारहवें पे है बदन, उन्नीसवें पे है आँख और बीसवें पे है जादू। तो मैं आशा करती हूँ आप सभी ने इन शब्दों में कोई भी मात्राओं की गलती नहीं की होगी। यदि किसी बच्चे से कोई गलती हो गई है तो इसमें से देखकर अपना ही कॉपी में ठीक कर ले। ठीक है? धन्यवाद।